हेलो दोस्तों, the documentary factory में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त सुनील। तो दोस्तों, आजकल एक अफवाह फैला हुआ है या एक खबर फैला हुआ है जिसमें लोग ये बोल रहे हैं कि कोई पुरानी शटर वाली टीवी या पुराना रेडियो या पुराना telephone अगर ये आपको मिल जाता है तो आप रातों रात लखपति या करोड़पति बन जाएंगे। तो क्या है इस खबर की सच्चाई, मैं बता रहा हूँ आपको एक डॉक्यूमेंट्री के ज़रिए। तो प्लीज़ सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल में मैं आपको ऐसे और भी इंफॉर्मेशन देते रहूँगा और इस वीडियो को अंत तक देखें और समझें इस खबर में किस तरह के फ़ायदे हैं और किस तरह के खतरे हैं। तो क्या ये सिर्फ अफवाह है या इसमें कोई सच्चाई है?
आपके दिमाग में सबसे पहला ख्याल ये आएगा कि ये लोग पुराने टीवी, पुराने रेडियो या पुराने telephone को ढूंढने को क्यों बोल रहे हैं। जवाब है, ये लोग आपसे ये सामान तभी खरीदेंगे जब आपको इन इलेक्ट्रॉनिक सामानों के अंदर एक रेड कलर का फ्यूज मिलेगा, जिसे ये लोग red mercury बोलते हैं। आज के समय के इलेक्ट्रॉनिक सामानों में ऐसा फ्यूज नहीं मिलता है। जो भी इलेक्ट्रॉनिक सामान 1960 से लेकर 1990 तक बनी थी, सिर्फ उसी में मिलता है। तो ये लाल कलर के फ्यूज इतनी कीमती क्यों है? आप पता करने की कोशिश करेंगे तो कुछ इस तरह के जवाब मिलेंगे। कुछ लोग बोलेंगे कि इसे न्यूक्लियर वेपन बनाने में यूज करते हैं। कुछ लोग बोलेंगे कि काले जादू में इसका यूज होता है। कुछ लोगों से ये भी सुनने को मिलता है कि लाल मरकुरी का उपयोग इजिप्ट में लाशों को ममीफाइड करने में होता था। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि red mercury चमगादड़ के घोंसले में मिलता है, लेकिन सच तो ये है चमगादड़ घोंसले नहीं बनाते हैं। कहाँ से लाओगे ऐसा चमगादड़? सबसे पहले इसके नाम को समझते हैं। इस चीज़ को नाम दिया गया है red mercury, मतलब कि लाल पारा। सामान्य पारा या मरकुरी आपने देखा होगा जो थर्मामीटर में लगा होता है। पारा एक ऐसा मेटल है जो लिक्विड फॉर्म में होता है। तो red mercury क्या चीज़ होती है या लाल पारा क्या होता है? सच ये है कि red mercury जैसी कोई चीज़ नहीं होती है। फिर कुछ लोग ये बोलेंगे कि उन्होंने कई थर्मामीटर में लाल कलर का लिक्विड देखा है, तो सच ये है कि वो लाल कलर का लिक्विड पारा नहीं, अल्कोहल है। कुछ लोग red mercury को न्यूक्लियर वेपन से भी जोड़ते हैं, तो इसकी सच्चाई ये है कि किसी जमाने में सोवियत यूनियन ने अपने परमाणु प्रोग्राम को red mercury का नाम दिया था, जो एक कोड वर्ड था। इसके अलावा red mercury का न्यूक्लियर वेपन से और कोई संबंध नहीं है। आपको सोशल मीडिया में कुछ ऐसे वीडियो मिल जाएंगे जिसमें ये बताया जा रहा है कि red mercury के सामने लहसुन या सोना रखने पर ये रिएक्ट करेगा या जलेगा। ये सभी वीडियो फर्जी हैं। लोग यहाँ तक दावा कर रहे हैं कि इस लाल मरकुरी के 5 से 10 करोड़ तक मिल जाएंगे। तो कुल मिलाकर red mercury का जो मार्केट है वो अंधा मार्केट है। अंधा मार्केट का मतलब ये होता है जिसमें सामान का कोई आखिरी ठिकाना नहीं होता है। लोग एक सामान को किसी को बेचते हैं, फिर वो सामान को कोई और बेचता है, फिर उस सामान को कोई और बेचता है। अगर आप इस खबर की सच्चाई किसी को बताएंगे तो वो यकीन नहीं करेगा। बहुत से लोग ऐसे टीवी खरीदने को तैयार हैं। अगर आपके पास भी कोई ऐसा टीवी है तो आपको खरीदार मिल जाएगा, लेकिन जरा संभल कर। खरीदने वालों के लिए वो करोड़ों का सामान है, तो वो करोड़ों का सामान आसानी से पाने के लिए कुछ भी कर सकता है। आज से कुछ समय पहले जब लाल मरकरी का अफवाह नहीं फैला था, तब भी लोग पुरानी चीज़ों को खरीदते थे। पुरानी चीज़ों को खरीदने का कारण ये था कि बहुत से लोगों को विंटेज चीज़ों को इकट्ठा करने का शौक होता है। अंत में आपसे यही कहना चाहूँगा, अगर आपको खरीदने वाला मिल जाता है तो इस टीवी को बेचना या ना बेचना आपकी समझदारी पर है, लेकिन इस Scam में कभी इन्वेस्ट ना करें। अगर आपके भी दोस्त इस चक्कर में पड़े हुए हैं तो उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर करें और इस खबर की सच्चाई के बारे में उनको बताएं। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।